इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं हमें डेटा एडमिन अर्थात स्कूल की आईडी या स्कूल एडमिन या school agency की आईडी की डिटेल को किस तरीके से करेक्ट करना है, किस तरीके से हम उसमें करेक्शन कर सकते हैं अपने मोबाइल नंबर और ईमेल आईडी के को डालकर। अब चलिए देखते हैं। सबसे पहले हम अपने स्कूल की admin आईडी या agency आईडी से लॉगिन करते हैं। अगर आपको अपने स्कूल की agency आईडी या admin आईडी नहीं पता है तो आप अपनी बीआरसी से संपर्क कर सकते हैं। देखिए हमारी आईडी खुल चुकी है। अब हमें my detail पर जाना है। My detail पर क्लिक करने के बाद हमारी प्रोफाइल इस तरीके से खुल जाएगी, जिसमें काफ़ी सारे करेक्शन की ज़रूरत होगी, mobile नंबर, ईमेल आईडी इत्यादि। तो हम एडिट पर क्लिक करते हैं। एडिट पर क्लिक करने के बाद हमारे पास ये ऑप्शंस दिखाई देते हैं, जिसमें फर्स्ट नेम, लास्ट नेम, हमारे लिए सारे के सारे पैरामीटर्स रिक्वायर्ड हैं। सबसे पहले हम अपना मोबाइल नंबर डालते हैं। मोबाइल नंबर डालने के बाद हम अपनी email id डालते हैं। email id के बाद फर्स्ट नेम, लास्ट नेम जो कि कंपलसरी है वो डालेंगे। तो चलिए बारी बारी से हम सारे पैरामीटर्स डालते हैं। हम email id अपनी बदलते हैं क्योंकि ये हमारी email id नहीं है। इसके बाद हम अपडेट पर क्लिक करेंगे। आप देखेंगे कि लास्ट नेम रिक्वायर्ड दिखा रहा है। जी हाँ, हमें लास्ट नेम भी डालना होगा। हमारे सारे पैरामीटर्स बहुत ज़रूरी हैं, इसलिए हमें सारे पैरामीटर्स डालने हैं। आप कुछ भी कर सकते हैं, पीएस को नीचे ले सकते हैं, ऊपर ले सकते हैं, जिस तरह भी से भी आपको करना है। अब अपडेट पर क्लिक करते हैं। अपडेट पर क्लिक करने के बाद आप देखेंगे कि मोबाइल नंबर पर ओटीपी का ऑप्शन मांग रहा है। हमने क्लिक कर दिया है और हम अपने मोबाइल पर आए हुए ओटीपी को यहाँ डालेंगे। जी हाँ, चलिए डालते हैं ओटीपी को और अपने मोबाइल को वेरीफाई करते हैं। मोबाइल नंबर वेरीफाई होने के बाद हमारा काम बचता है अपना email id को वेरीफाई करना। सेम तरीका है, email id को वेरीफाई करते हैं। email id पर सामने जो सेंड ओटीपी का ऑप्शन है उस पर क्लिक करते हैं। जी हाँ, ये ना डेटा ऑपरेटर की आईडी है, ये ना ही डेटा एडमिन की आईडी है, ये है स्कूल की आईडी। स्कूल की आईडी को हम school agency आईडी बोल सकते हैं, school agency admin ID बोल सकते हैं। जी हाँ, school agency admin ID से ही हम डेटा ऑपरेटर और डेटा एडमिन को मैनेज कर सकते हैं, बदल सकते हैं। ठीक, अब हम फिर से डेटा admin आईडी से ईमेल को अपडेट करते हैं। अपनी ईमेल पर अब हमारे ओटीपी आ जाएगा। जैसे कि आप पहले देख चुके हैं, पहले भी ये प्रोसेस हो चुकी है। ज़्यादा मुख्य काम नहीं है, हमें मोबाइल नंबर और email id अपनी डेटा एडमिन या school agency के लिए अपडेट करना है। अपडेट करने के बाद वेरीफाई ओटीपी पर हम क्लिक करते हैं।
हमारी email आईडी verify हो चुकी है। वेरीफाई करने के बाद हम अपडेट पर क्लिक करते हैं। अपडेट पर क्लिक करने के बाद नीचे आपको दिखाई दे रहा है सर्च अप्रूवर। सर्च अप्रूवर पर क्लिक करने के बाद नीचे हम यूपी एक सौ तेरह अपनी स्कीम को सिलेक्ट करते हैं। बाकी ऑप्शन खुद ही आ जाएंगे। जी हाँ, जैसे ही हम क्लिक करते हैं इसमें पहले ऑप्शन में कुछ है नहीं, सबसे लास्ट में एडमिन पहला वाला ये ई एफ ए, बीच वाले में डी पी ओ आपके ज़िले का नाम होगा, उसको सेलेक्ट करना है। इसके बाद सबमिट फॉर अप्रूवल पर क्लिक कर देना है। जैसे ही हम सबमिट फॉर अप्रूवल पर क्लिक करते हैं, यह रिक्वेस्ट आपके ज़िला स्तर पर पहुंच जाएगी। जैसे ही ये रिक्वेस्ट वहाँ जाती है, अप्रूव होती है, आपकी email आईडी और mobile number अप्रूव हो जाएंगे। यह है डेटा ऑपरेटर की आईडी नहीं है, डेटा अप्रूवर की आईडी नहीं है, ये आईडी आपके स्कूल की admin आईडी है। जी हाँ, अब हम देखते हैं कि क्या हमारी रिक्वेस्ट सबमिट हो गई है या नहीं। अब हम सबसे पहले सबमिट फॉर अप्रूवल पर क्लिक करते हैं। चलिए क्लिक करते हैं। सबमिट फॉर अप्रूवल पर क्लिक करने के बाद हमें नीचे कुछ इस तरीके से डिटेल्स दिखाई देती हैं, जहां स्टेटस में सबमिटेड लिखा हुआ दिखाई देगा। हम इसे सेलेक्ट में जाकर कैंसिल भी कर सकते हैं। यदि हमारी कोई भी प्रोसेस गलत हो गई है तो हम इसे कैंसिल कर सकते हैं और फिर से सही कर सकते हैं। जी हाँ, आप देख सकते हैं कि आपने क्या-क्या चीज़ अपनी एडिट की हैं। उसके बाद यदि आपको लगता है कि ये गलत है, आप सेलेक्ट में जाकर कैंसिल कर सकते हैं। अब हम देखना चाहेंगे कि क्या हमारे द्वारा यह सभी प्रोसेस कंप्लीट हो चुकी हैं या नहीं हुई हैं। तो इसके लिए हम मास्टर्स पर जाएंगे। मास्टर्स पर जाने के बाद यूजर और मैनेज पर क्लिक करेंगे। जी हाँ, ये सब करने के बाद हमें अपनी रिक्वेस्ट सबमिटेड का ऑप्शन वहाँ पर दिख जाएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। हम लास्ट में देख पा रहे हैं, जी हाँ, पहले सर्च के ऑप्शन पर क्लिक करते हैं और सबसे पहले के लास्ट में देख रहे हैं कि रिक्वेस्ट सबमिटेड हो चुकी है। इस प्रकार हमारी रिक्वेस्ट सबमिट हो गई है। जब यह जिला स्तर से अप्रूव कर दी जाएगी तो यहाँ अप्रूव्ड का ऑप्शन लिखा जाएगा। धन्यवाद।